स्वागत है दोस्तों आपका गुरु career plus पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही motivational story लाया हूँ और उन स्टूडेंट्स के लिए लाया हूँ जो कोटा आके तैयारी करने वाले हैं या फिर कोटा के अलावा कोई से भी शहर में आईआईटी की तैयारी करने वाले हैं। दोस्तों कोटा में काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट हैं, एलन, आकाश, वाइब्रेंट, कैरियर पॉइंट और मैं आज जिस विद्यार्थी की बात करने जा रहा हूँ वो है पार्थ द्विवेदी, जो एलन में पढ़ते थे और इन्होंने AIR-35 लाई है। मैं आपको बता दूं कि ये वो बंदा है जिसने आईसीयू में रहकर पढ़ाई करी है और जेईई एडवांस में AIR-35 निकाल दी है। मैं आपको क्या बताऊं, इस, इस स्टूडेंट को इसके माँ-बाप ने और डॉक्टर ने मना कर दिया था कि तुम अब पढ़ाई मत करो, तुम्हारी तबीयत काफ़ी ख़राब रहती है, लेकिन फिर भी इन्होंने आईसीयू में भर्ती होने के बावजूद भी किताब नहीं छोड़ी, अंत समय तक हौसला नहीं त्यागा और अंत में सफलता प्राप्त करी। तो मैं आपको इसके बारे में स्टोरी आगे बताने जा रहा हूँ जो काफ़ी आपको इंस्पायर करेगी उन स्टूडेंट को जो आईआईटी की तैयारी कर रहे हैं या करने कोटा आने वाले हैं। उससे पहले मैं आपको एक चीज़, एक इंस्पिरेशन लाइन बता दूँ कि भाग्य जो है ना वो लिफ्ट की तरह है, वो कभी भी बंद हो सकता है, लाइट चली गई बंद हो सकता है कभी भी, लेकिन जो मेहनत है ना वो सीढ़ियों की तरह है जो किसी भी वक्त इंसान को उस ऊंचाई पे पहुंचा देती है जिसके बारे में इंसान नहीं सोच सकता है कि मैं आज इस मुकाम पे पहुंच सकता हूं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो पार्थ द्विवेदी हैं, जो एलन के क्लासरूम, रेगुलर क्लासरूम के हैं, जो दो साल से कोटा में तैयारी कर रहे हैं, वो मूल रूप से भरतपुर राजस्थान के हैं। उनके पिता विनीत द्विवेदी रेलवे में ऑफिसर हैं और दिल्ली में इनकी पोस्टिंग है। माता है नीति द्विवेदी और वो पुलिस में हैं और वो यूपी में हैं। मैं आपको बता दूं दोस्तों, इन्होंने आईआईटी मेंस में हंड्रेड परसेंटाइल प्राप्त की थी, लेकिन हुआ इनके साथ यूँ कि जो पेपर था, पेपर से इनका पच्चीस दिन पहले ही इनको बुखार हो गया। ठीक है, बुखार हुआ, बुखार में इनकी कोरोना की रिपोर्ट नेगेटिव आई थी, लेकिन इनकी जो टाइफाइड एंटीजन का पॉजिटिव पाया गया था। लेकिन इनको आठ सितंबर को इतना तेज़ दर्द हुआ कि इनको कोटा से दिल्ली शिफ्ट करना पड़ा और बारह सितंबर को इनको आईसीयू में शिफ्ट कर दिया। आईसीयू में शिफ्ट करने पर डॉक्टरों और इनके माता-पिता ने इनको बहुत बोला कि तुम अभी पढ़ो मत, किताबों को दूर कर छोड़ दो और अपनी तबीयत को देखो। लेकिन फिर भी इन्होंने हार नहीं मानी और किताबों को अपने से अलग नहीं होने दिया और रेगुलर, रेगुलर इन्होंने तैयारी करी है, रेगुलर इन्होंने तैयारी करी है। आईसीयू में भी इन्होंने, इन्होंने किताबों का साथ नहीं छोड़ा। और अगर हम होते, और अगर हम होते ना, हम तो एक छोटा सा बहाना ढूंढते हैं पढ़ाई ना करने का, पढ़ाई छोड़ देते हैं या फिर हम इन सब कठिनाइयों से हार जाते हैं। तो मैं आपको बता दूं, इससे इंस्पायरेशन से आपको क्या आपको क्या आपको मिलता है। मैं आपको ये बता दूं कि ये वो घड़ी है, ठीक है, ये वो घड़ी होती है, ये वो कठिन टाइम होता है जिस टाइम है ना आपको ये लग रहा होता है कि सब कुछ आपके अपोजिट हो रहा है, मतलब आप जैसा सोचते हो ना वैसा आपके साथ नहीं हो रहा, बहुत ही टफ टाइम होता है ये, ठीक है। और जब भी आपको ऐसा लगे ना कि आप उम्मीद हारने वाले हो, बस मेरा हो गया, बस अब मैं अब इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता, तो मान लो कि वो टाइम जब आपका हौसला रखने का टाइम है, मतलब इस टाइम आपको क्या करना है, अपने अंदर हौसला रखना है। वो बस जिसने हौसला रखा ना तो समझ लो कि उसी का एक अच्छा टाइम आ गया है। तो मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि इन्होंने अंत समय तक हार नहीं मानी, वैसे ही हमें भी अपनी लाइफ में किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू, किसी भी पोजीशन पे या किसी पॉइंट पर हार नहीं माननी चाहिए और हमें लगे रहना चाहिए, चाहे मुश्किल कितनी भी बड़ी हो, कितनी ही भी बड़ी हो, हमें हार नहीं मानना चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि इन्होंने ऑल इंडिया रैंक जो 35 कोटा एलन से ही प्राप्त की है। और मैं ऐसे तो मैं आपको काफ़ी सारी स्टोरीज़ बता सकता हूँ, काफ़ी सारे हैं जो एयर वन लाए हैं, एयर टू लाए हैं। तो मैं आपको एयर वन एयर टू लाने में के बारे में ये नहीं बताना चाहता कि ये टॉप है ये, मैं बस आपको बताना चाहता हूँ कि मतलब कि आपके सामने कुछ भी हो, आपको कितनी भी बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़े, आपको हार नहीं माननी चाहिए, क्योंकि हमारे अंदर एक विनिंग स्पिरिट का होना ज़रूरी है। हमें हमें क्या शिक्षा मिलती है इन सब चीज़ों से, हमें क्या अंदर अपने अंदर जोश जगाना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि इंसान को कभी भी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, क्योंकि जो पहाड़ों से निकल कर जो नदी निकलती है ना, जो पहाड़ों से, वो कभी ये नहीं पूछती कि समुद्र कितना दूर है। तो उसी तरह है ना, हमें दूसरों की सोच से अधिक, दूसरों की सोच से हमें कुछ ज़्यादा करके दिखाना होता है, और यही हमारी सफलता, यही हमारी सफलता है, ठीक है, यही हमारी असली सफलता होती है, यही हमारा असली स्पिरिट होती है, ठीक है, विनिंग स्पिरिट होती है हमारी। तो मैं आपको जो हमारे द्विवेदी जी हैं, जिन्होंने, जिनका नाम पार्थ द्विवेदी है पूरा, उन्होंने इतने टफ टाइम में अपनी विनिंग स्पीड को नहीं छोड़ा है और है ना एंड टाइम पे है ना बस चौके पे छक्का मार दिया भाई, मतलब चौके की जगह छक्का मार दिया है, आप ये समझ सकते हैं। और आपको भी इसी तरह अपने अंदर विनिंग स्पीड रखनी है, चाहे कितना भी टफ टाइम आ जाए, आपको हार नहीं माननी है। तो best of luck for all student जो कोटा आके तैयारी करने वाले हैं, कोटा शिक्षा नगरी में, कोटा फैक्ट्री में, मतलब आप बस जी जान लगा दीजिए कि बस कर लिया, बस हारी बाजी को जीत जाओ, और हारी बाजी को जीतने वाले को ही हम सिकंदर कहते हैं। Thank you very much. अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना, ताकि और भी लोग इससे इंस्पायर हो सकें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि हम आपको ऐसे वीडियो और दे सकें। Thank you very much.